Hey guys, welcome back to my channel. आज हम बनाएंगे बहुत ही टेस्टी बेसन ककोड़े की सब्जी। अगर आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। बेसन ककोड़े की सब्जी बनाने के लिए हमने यहाँ पर ये ककोड़ा लिया हुआ है। यूपी में इसे ककोड़ा, पढ़ोरा, कंटोला या कई सारे नामों से जानते हैं। आप लोग इसको क्या कहते हैं नीचे ये कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो यहाँ पर जो ककोरे हैं उन्हें हमने पानी से तीन से चार बार अच्छे से वॉश कर लिया हुआ है। तो हम इन्हें छीलेंगे नहीं, डायरेक्ट हम इसे ऐसे ही कट कर लेंगे। बट ध्यान रखें इसे अच्छे से वॉश करना है ताकि इसके ऊपर मिट्टी बिल्कुल भी नहीं रहनी चाहिए। तो मैं इसे इस तरह से कट कर लूँगी। ये देखिए, तो आप जिस तरह के टुकड़े करना चाहें उस तरह से काट सकते हैं। तो थोड़े से पतले पतले स्लाइस हम इस तरह से कट कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने सारे ककोरे काट के तैयार कर लिए हुए हैं। अब एक कढ़ाई में हम दो चम्मच के जितना बेसन डालेंगे। लो टू मीडियम फ्लेम के बीच में लगातार चलाते हुए हमें बेसन को अच्छे से भूनना है। तब तक भूनना है जब तक कि बेसन का कलर चेंज ना हो जाए और बेसन की अच्छी सी खुशबू ना आने लगे। तो अभी आप देख सकते हैं कि बेसन हमारा अच्छे से भुन रहा है और इसका जो कलर है वो अच्छे से चेंज हो गया है। तो इसे मैंने एक कटोरी में निकाल लिया हुआ है। उसी कढ़ाई में हम तीन से चार बड़े चम्मच सरसों का तेल डालेंगे। तेल गर्म हो जाएगा। एक छोटी चम्मच जीरा, सात से आठ कलियां बारीक कटा हुआ लहसुन, तीन से चार बारीक कटी हुई हरी मिर्च डालेंगे। हल्का सा भून लेंगे। जैसे ही लहसुन हल्की सुनहरी हो जाएगी हम इसमें एक बड़े साइज़ का बारीक कटा हुआ प्याज डाल देंगे और प्याज को भी हमें इस तरह से भूनना है। दो पिंच के जितनी मैंने इसमें हींग डाली हुई है। हींग का फ्लेवर काफ़ी अच्छा लगता है। अगर आपको नहीं पसंद है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। तो प्याज जैसे ही हल्की गुलाबी हो जाएगी हम इसमें ये कटे हुए ककोरे डाल देंगे। अच्छे से मिक्स करेंगे और हमें ककोरों को अच्छे से भूनना है, तभी ये ककोरे हैं वो ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। तो इसे अच्छे से इस तरह से भूनने दीजिए। बीच-बीच में आप इसे चलाते रहिए। नमक डाल देंगे स्वाद के अनुसार, मिक्स कर देंगे। अभी हमें इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है, आप इस बात का ध्यान रखें। तो हम इसे ढक देंगे और लो टू मीडियम फ्लेम के बीच में इसे पाँच से सात मिनट तक कुक करेंगे। बट बीच-बीच में हम इसे चलाते रहेंगे ताकि अच्छे से पके और नीचे जले। इस तरह से मैंने इसे छः से सात मिनट तक ढक के पकाया हुआ है और जो ककोरे हैं वो हल्के सॉफ्ट हो गए। हम इसमें आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच के जितना धनिया पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। बहुत ही सिंपल बेसिक मसालों से ये सब्ज़ी बनेगी। मैं इसमें गरम मसाला वगैरह नहीं डाल रही हूँ, बट अगर आप पसंद करते हैं तो डाल सकते हैं। मसालों को एक मिनट तक भून लीजिए। इसके बाद इसमें दो से तीन चम्मच पानी डाल दीजिए। ज़्यादा पानी नहीं डालना है और ढक के पकाना है जब तक कि जो ककोरे हैं वो पूरी तरह से अच्छे से पक नहीं जाते। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसे ढक के पकाया हुआ है। आप देख सकते हैं जो हमारे ककोरे हैं अच्छे से पक गए हैं और हमारी जो सब्जी है वो जली भी नहीं है। तो यहाँ पर हमने जो बेसन भून के रखा हुआ है वो हम इसमें डाल देंगे।
तो ये मैंने पूरा दो चम्मच बेसन इसमें डाल दिया हुआ है। साथ ही साथ हम इसमें आधा चम्मच के जितना आमचूर पाउडर डालेंगे, जो कि सब्जी में हल्की सी खटास देगा, जिससे कि सब्जी का स्वाद बहुत बढ़ जाएगा। तो फ्लेम को एकदम धीमा रखना है, बिल्कुल लो फ्लेम में बेसन डाल के अच्छे से मिक्स करना है। तो देखिए जो बेसन है सारा इसमें अच्छे से चिपक गया है। अब हम क्या करेंगे, इसे ढक देंगे और धीमी आंच में, एकदम से धीमी आंच में दो से तीन मिनट तक इसी तरह से पकने देंगे। इससे इसमें हल्की सी स्टीम बनेगी और बेसन मसाले सारे ककोरे में बहुत अच्छे से चिपक जाएंगे। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, हमारी सब्जी जो है वो बन के तैयार हो गई है। हमने इसमें थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल दिया हुआ है। अगर आप नॉर्मल तरीके से ककोरे की सब्जी खाकर बोर हो गए हैं तो एक बार इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर करिएगा, ये आपको बहुत पसंद आएगी। और अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ।